Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स हो जाएगा। इससे पहले हमने एक से फिफ्थ तक डिस्कस कर लिया, पढ़ लिया उनको, ठीक है। Zoology का पोर्शन है जिसमें हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप आपके क्वेश्चन है, ठीक है। एक से पाँच तक हमने डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की, ठीक है, जो कि कह रहा है प्रोस्थेटिक ग्रुप तथा कोएन्जाइम में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो क्या करना है आपको, डिफ्रेंशिएट करना है किसके बीच में, आपका प्रोस्थेटिक ग्रुप और आपका कोएन्जाइम, ठीक है। तो प्रोस्थेटिक ग्रुप और कोएन्जाइम इन दोनों में क्या क्या अंतर होते हैं आपको बताना है, ठीक है। कुछ इनमें समानताएं होंगी, कुछ इनमें असमानताएं होंगी, तो उन्हीं को दो अलग अलग भागों में इनको लिख देना है, ठीक है। तो ऐसा करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक लाइन खींचनी होगी बीच में से पेज के, और बाकी कुछ इस तरह से करना होगा। एक तरफ आपको लिखना होगा प्रोस्थेटिक ग्रुप, दूसरी तरफ कोएन्जाइम, ठीक है। अब इसके बारे में आप लिखना शुरू करेंगे। सबसे पहले आपको लिखना है प्रोस्थेटिक ग्रुप, ठीक है। नंबर वन इसमें क्या हो जाएगा, जो आपका प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है, ठीक है, क्या होता है आपका प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है। ये क्या करता है, ये एंजाइम को, ठीक है, किसको, एंजाइम को कार्य करने के में उसकी सहायता करता है। क्या करता है ये, एंजाइम को, एंजाइम, ठीक है, टू परफॉर्म देयर वर्क, ठीक है। ये एंजाइम को उसके कार्य करने के लिए क्या करता है, हेल्प करता है, जिससे कि एंजाइम कार्य कर सके, ठीक है। कौन, प्रोस्थेटिक ग्रुप। कोएन्जाइम की अगर हम बात करें, ठीक है, कोएन्जाइम ये आपका क्या होता है, सहकारक। क्या होता है, सहकारक। मीन्स ये क्या करेगा, ये साथ में काम करेगा, ठीक है। ये आपका प्रेरित नहीं करेगा, ये क्या करेगा, ये आपका क्या करेगा, हेल्प करेगा, ठीक है। लेकिन ये क्या करेगा, उसके साथ में वर्क करेगा, ठीक है, कोएन्जाइम। तो ये आपका क्या होता है, प्रोस्थेटिक ग्रुप, ठीक। चलिए नंबर एक प्रोस्थेटिक ग्रुप में लिखना है, अधिकांश एंजाइम की एक्टिविटी के लिए एक नॉन प्रोटीन पार्ट आवश्यक होता है, ठीक है। जो आपके एंजाइम्स होते हैं उनकी एक्टिविटी के लिए आपको क्या चाहिए होता है, एक ऐसा भाग चाहिए होता है जिसमें प्रोटीन आपका नहीं हो, ठीक है, प्रोटीन ना हो। यदि यह पार्ट एंजाइम से टाइटली बॉन्ड हो तो इसे प्रोस्थेटिक ग्रुप कहते हैं। जिसमें जिस भाग में आपका प्रोटीन नहीं होगा वह भाग अगर आपका एंजाइम से टाइटली बॉन्ड है, ठीक है, किससे, एंजाइम से टाइटली बॉन्ड है, तो उस ग्रुप को हम क्या कहते हैं, प्रोस्थेटिक ग्रुप आपका कहलाता है, ठीक है, जो कि क्या करेगा, हेल्प करेगा एंजाइम की उसका कार्य करने में, ठीक। कोएन्जाइम में हम लिखेंगे कि यह प्रोस्थेटिक ग्रुप के समान है। किसकी तरह होता है, प्रोस्थेटिक ग्रुप के समान ही होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, यह एंजाइम से लूजली अटैच्ड रहता है, ठीक है, किससे, एंजाइम से लूजली अटैच्ड रहता है, जबकि आपका जो प्रोस्थेटिक ग्रुप है इसमें क्या होगा, एंजाइम से टाइटली बॉन्ड रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा भाई, लूजली बॉन्ड रहेगा, ठीक है, एंजाइम से, इतना याद रखना है, ठीक है।
सेकंड प्रोस्थेटिक ग्रुप में आपने सेकंड क्या लिखना है भाई, दूसरा लिखोगे प्रोस्थेटिक ग्रुप को डायलिसिस द्वारा रिमूव नहीं किया जा सकता है, ठीक है। जो आपका प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है, ठीक है, क्या प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है, इसको हम डायलिसिस द्वारा रिमूव नहीं कर सकते हैं, ठीक है, या इसको अपोहन द्वारा, किसके द्वारा, अपोहन विधि द्वारा इसको नहीं हटाया जा सकता है, ठीक है। एक इसमें क्या होगा कोएंजाइम वाले में, कोएंजाइम को आसानी से डायलिसिस द्वारा एंजाइम से सेपरेट किया जा सकता है। अब जो आपका कोएंजाइम है, क्या है, कोएंजाइम है, ठीक है, इसमें क्या है, कोएंजाइम को आसानी से डायलिसिस द्वारा एंजाइम से, ठीक है, सेपरेट किया जा सकता है। भाई कोएंजाइम आपका जो था, कोएंजाइम ये किससे बॉन्ड था, ये आपका एंजाइम से बॉन्ड था, ठीक है, लेकिन बॉन्ड कैसा था आपका, लूजली बॉन्ड था, ठीक है, लूजली बॉन्ड, तो इसलिए एंजाइम को को, को एंजाइम से आसानी से सेपरेट किया जा सकता है, ठीक है, किसके द्वारा, डायलिसिस या अपोहन के द्वारा, ठीक है। ये वो मनुष्यों में जो डायलिसिस होता है वो नहीं है, ठीक है, ये अपोहन विधि होती है, ठीक है, होता सेम उसी की तरह है। थर्ड आपका क्या है, सिंपल प्रोस्थेटिक ग्रुप, जैसे आपका कॉपर हो गया, जिंक हो गया, मैंगनीज हो गया, मोलिब्डेनम, मोलिब्डेनम हो गया आदि मेटेलिक आयंस होते हैं, ठीक है। तो जो आपके सिंपल प्रोस्थेटिक ग्रुप होते हैं वो इनके क्या होते हैं, आयंस होते हैं, ठीक है। कॉपर प्लस प्लस होगा, zinc plus plus, magnesium, molybdenum, तो इनके क्या होते हैं, मेटेलिक आयन यानी कि धात्विक आयन होते हैं आपके प्रोस्थेटिक ग्रुप, ठीक है। कोएंजाइम की बात करें तो कोएंजाइम आपका मेटेलिक आयंस नहीं होते हैं, ये आपके धात्विक आयन नहीं होते कोएंजाइम वाले, ठीक है। और आपके जो प्रोस्थेटिक ग्रुप है ये कैसे होते हैं, आपके धात्विक आयन होते हैं, ठीक है। फोर्थ पॉइंट आपको लिखना है कोएंजाइम प्रोस्थेटिक ग्रुप में क्या लिखोगे, कुछ प्रोस्थेटिक ग्रुप्स जैसे आपका साइटोक्रोम्स हो गया, ठीक है, फ्लेवो प्रोटीन्स हो गया, पेरिडॉक्सल हो गया, पेरिडॉक्सल फास्फेट, हीम आयरन या बायोटिन आदि आपके क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है। ये कैसे हैं, आपके कार्बनिक पदार्थ हैं, ठीक है, कुछ, ठीक है। तो ये आपके क्या है, कुछ प्रोस्थेटिक ग्रुप है जो कि आपके कैसे हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड या कार्बनिक पदार्थ हैं, ठीक है। कौन कौन से याद रखो, साइटोक्रोम है आपका, फ्लेवोप्रोटीन्स है और आपका पायरिडॉक्सल प्रोस्थेट है, प्रो, फॉस्फेट है और हीम आयरन, ठीक है, और आपका या बायोटिन, ठीक है, हीम आयरन या बायोटिन, ठीक है, दोनों एक ही है। कोएंजाइम की बात करें तो अधिकांश कोएंजाइम का आवश्यक अंश क्या होता है, फास्फेट होता है, ठीक है। आवश्यक अंश क्या होता है, आवश्यक अंश या भाग क्या होता है आपका, फास्फेट होता है, ठीक है, जो न्यूक्लियोटाइड के फॉर्म में प्रेजेंट रहता है। कहाँ रहता है, न्यूक्लियोटाइड के फॉर्म में या न्यूक्लियोटाइड के रूप में प्रेजेंट रहता है, उपस्थित रहता है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो कोएंजाइम ए जिसे एनएडी कहते हैं, दूसरा कोएंजाइम बी जो आपका एनएडीपी होता है, ठीक है, एनएडी, ठीक है, निकोटिनामाइड एडेनिन।
तो ये हो जाएगा आपका निकोटिनामाइड, निकोटिनामाइड, ए से हो जाएगा adenine, A D E N I N E, और डी हो जाएगा डाई न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। तो क्या हो जाएगा निकोटिनामाइड एडेनिन डाई न्यूक्लियोटाइड। इसी तरह से आपका एन ए डी पी हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा nicotinamide adenine di nucleotide phosphate, ठीक है। पी मीन्स आपका फास्फेट एक और लग जाएगा, ठीक है। ये ये हो गया आपका फोर्थ पॉइंट। फिफ्थ में आपको क्या लिखना है, ठीक है, फिफ्थ पॉइंट में आप लिखेंगे, ठीक है, किसमें, ठीक है, तो फिफ्थ, फिफ्थ पॉइंट में आपने लिखना है प्रोस्थेटिक ग्रुप में क्या लिखोगे, यह कैटालिटिक रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है, ठीक है, जो आपकी कैटालिटिक रिएक्शंस होती हैं, ठीक है, कौन सी कैटालिटिक रिएक्शन, ठीक है, रिएक्शन बिटवीन कैटालिस्ट और आपका रिएक्टेंट, ठीक है। अभी हमने देखा था ये वो अभिक्रियाएं होती हैं आपकी कैटालिटिक रिएक्शन जो किन किन के बीच में होती हैं, आपकी कैटालिस्ट के बीच में, कैटालिस्ट के बीच में प्लस आपका, प्लस आपका क्या होगा इसमें एक रिएक्टेंट होगा, क्या होगा रिएक्टेंट, ठीक है। तो इनके बीच में होने वाली अभिक्रियाएं क्या कहलाती हैं आपकी कैटालिटिक अभिक्रियाएं कहलाती हैं। तो इनमें क्या करते हैं ये पार्टिसिपेट करते हैं, कौन आपके पीजी, ठीक है, प्रोस्थेटिक ग्रुप, ठीक। फॉर एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो हीम इन, हीम इन कैटालेज, ठीक है, सी ए टी ए लिखा हुआ है, हीम इन कैटालेज, और आपका क्या हो जाएगा पेरोक्सीडेज, ठीक है, क्या हो जाएगा peroxidase metal ion such as आपका क्या हो जाएगा कॉपर हो जाएगा, कोबाल्ट हो जाएगा और आपका जिंक हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह के ये क्या होंगे आपके एग्जाम्पल होंगे जिनमें आपके मेटल आयन क्या होंगे, कॉपर हो गया, कोबाल्ट हो गया और आपका जिंक हो गया। फिफ्थ आपको लिखना है इसमें, ठीक है, कोएंजाइम वाले में यह है कैटालिटिक रिएक्शंस में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो ये भी क्या है भाई, ये भी आपके कैटालिटिक रिएक्शंस में भाग करते हैं, ठीक है, किसमें, कैटालिटिक रिएक्शन में ये भी भाग लेते हैं आपके, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल क्या हो जाएगा आपका एफ ए डी और N A D, F A D बोले तो फ्लेविन, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका फ्लेविन, बाकी आपका सेम रहेगा A D E N I N E flavin adenine di nucleotide, di nucleotide, और ये तो आपका है ही है, ठीक है, क्या है आपका निकोटिनामाइड एडेनिन और आपका डाई न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह के जो है आपके कोएंजाइम्स हैं, ठीक है। ओके, तो इस तरह से आपके जो है प्रोस्थेटिक ग्रुप और कोएंजाइम में पांच आपको डिफरेंट, अ, डिफरेंस बताने हैं, ठीक है, लिख देना है आपको, इनको अच्छे से देख लेना है, ठीक है, आयन से याद कर लेना है, कॉपर, कोबाल्ट, जिंक, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, share the video, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना।